Hello everyone, welcome to Generous Mom. तो आज का हमारा टॉपिक है कि हम बच्चों को दो अक्षरों वाले शब्द कैसे पढ़ाएँ। ये बच्चों को एल के जी, यू के जी और फ़र्स्ट क्लास में जो है वो दो अक्षरों वाले शब्द जो है वो यूज़ होना शुरू हो जाते हैं। जैसे कि ब, स, बस, न, ल, नल। हल किससे बना? ह और ल से। अ, ब, अब, प, ड़, पढ़, च, ल, चल, फ, ल, फल, क, प, कप। अच्छे से ओरल practice करवाने के बाद आप बच्चे को दो अक्षरों की अलग अलग वर्कशीट दे सकते हो। जैसे कि चित्र देखकर नाम लिखो। आपने यहाँ पे पिक्चर ड्रॉ करनी है और बच्चे को बोलना है इसके सामने इसका नाम लिखो। जैसे घर, कप, फल, बस, दस। फिर नेक्स्ट वर्कशीट आप बच्चे को दे सकते हो, मिलान करो कि मैच करना है आपने। एक साइड आप पिक्चर ड्रॉ कर सकते हो और दूसरी साइड आपने शब्द लिखने हैं। जैसे फल की पिक्चर ड्रॉ की है तो इसको फल के साथ मैच करना है। जैसे कप की पिक्चर है तो कप को कप के साथ मैच करना है। बस की पिक्चर है तो बस को बस के साथ मैच करना है। घर की पिक्चर है तो घर को घर के साथ मैच करना है। नेक्स्ट वर्कशीट आप दे सकते हो कि एक बॉक्स में आपने कोई शब्द लिख लिया तो जैसे क और ल मिला तो क्या बना? कल। क और र मिला तो क्या बना? कर। क और ब क्या बना? कब। क और प क्या बना? कप। ऐसे ही आप कोई भी शब्द दे सकते हो, आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी शब्द यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट आप दे सकते हो बच्चे को कि सही शब्द पर गोला लगाओ, कि आपने जो सही शब्द लिखा है उसको उसको सर्कल करना है। जैसे ब स बस, ब सा बसा, बा सा बसा। तो आपने यहाँ बच्चे को खुद से रीडिंग करवानी है और बोलना है कि जो सही सही शब्द है उस पर गोला लगाओ, तो उसको सर्कल करना है। तो यहाँ भी बच्चे को वैसे ही आपने करवाना है। ऐसी वर्कशीट आप बच्चे को दे सकते हो। और दिस वन. फिर नेक्स्ट आप दे सकते हो खाली स्थान भरो कि आपने ब्लैंक एक शब्द लिखना है और उसके आगे आपने ब्लैंक लगा देना है। जैसे च आगे लिखो क्या बनेगा? च ल क र। बच्चा कर भी लिख सकता है, कब भी लिख सकता है। ब स बस, न ल नल। और फिर आप बच्चे को वाक्य बनाओ करने के लिए दे सकते हो। जैसे बस, बस का क्या वाक्य बनेगा? बस पर चढ़। इसके भी दो अक्षरों वाला ही बनेगा। जैसे घर, अब घर चल, फल, अब फल चख। आप बच्चे को ऐसे जो है वो practice करवा। इस तरह घर में आप बच्चे को दो अक्षरों वाले शब्द जो है वो अलग अलग वर्कशीट से करवा सकते हैं। बच्चे बहुत इंटरेस्ट के साथ करते हैं। जैसे मिलान करो, बच्चे बड़े अच्छे से करते हैं। बच्चे की जितनी ओरल practice होगी वो उतना फास्ट करेगा। इसीलिए बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा घर में ओरल practice करवाएँ।